दीपावली एक ऐसा त्योहार है जिसमें हर कोई अपने घरों की साफ सफाई कुछ दिनों पहले से ही करनी शुरू कर देता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार दिवाली के शुभ अवसर पर घर यदि साफ सुथरा हो तो माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती है और उस घर में वास करती है। ऐसे में आपको अभी से ही अपने घर की सफाई पर ध्यान देने की ज़रूरत है। चलिए आपको दिवाली की सफाई को थोड़ी आसान बनाने के लिए कुछ Tips बता देती हूँ। दीपावली से पहले घर की साफ सफाई करते वक्त हम कई बार कुछ पुरानी चीज़ों को दोबारा संभाल कर रख लेते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन पुरानी चीज़ों से आपका मोह घर में नकारात्मक ऊर्जा का संचार करता है और सकारात्मकता को कम करता है। इससे बचने के लिए कुछ चीज़ों को घर से बाहर करना बेहद ज़रूरी है। अपने घर में पड़ी बेकार चीज़ों को छांट लें। वैसी चीज़ें जिनका कोई इस्तेमाल आप नहीं करते हैं, उन्हें घर में जमा करके रखने का कोई मतलब नहीं। इससे घर भी भरा भरा लगता है। टूटे क्रॉकरी, बर्तन, बेकार हो चुके जूते, चप्पल आदि को फेंक दें। पुराने कपड़ों को किसी ज़रूरतमंद को दे दें। यदि आपके पास साफ सफाई के लिए कई लोग और काफ़ी समय है तो हर एक चीज़ को आप साफ कर सकते हैं। घर की चीज़ों को साफ करने के लिए आप कॉटन के कपड़े ही लें। साथ में बेकिंग पाउडर, आधा बाल्टी सर्फ वाला पानी, वाइट विनेगर, ब्रश, स्पॉन्ज भी रखें, क्योंकि सफाई के दौरान इन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। जिन शूज़ या सैंडल को कम पहनते हैं या जो ज़्यादा कीमती है, उन्हें शू रैक में डिब्बे या बैग में रखें ताकि वे धूल से बचे रहें। अपनी अलमारी में रखे कपड़ों को कुछ घंटों के लिए धूप में रख दे ताकि उनमें से सीलन की बदबू निकल जाए। फिर अलमारी को सेट करें। मकड़ी के जालों को लंबे स्टिक वाली ब्रश से हटाएं। पंखे की सफाई करने के लिए आप डिटर्जेंट वाला पानी यूज़ करें। पहले सूखे कपड़े से पंखा साफ करें, फिर सर्फ वाले पानी से एक बार और फिर कपड़े को सादे पानी में डालकर पंखे को इससे पोंछ लें। पंखा बिल्कुल नए जैसे लगने लगेगा। घर के सभी कीमती show piece, photo frame, painting, sofa set, bed, furniture को अच्छी तरह से किसी कपड़े या अखबार से ढक दें ताकि सफाई के दौरान धूल गंदगी इन चीज़ों पर ना पड़े। घर के स्विच बोर्ड की सफाई लोग कई बार पूरे साल नहीं करते हैं, जिससे ये काले पड़ जाते हैं।
स्विच बोर्ड को भी साफ करने के लिए डिटर्जेंट वाले पानी का यूज करें। एक कपड़े को इसमें भिगोकर पानी निचोड़ ले और इससे स्विच बोर्ड साफ करें। स्विच बोर्ड साफ करते समय मेन पावर ऑफ कर दे, वरना पानी से करंट लग सकता है। इन Tips को ध्यान में रखकर दिवाली की सफाई करिए और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you for watching.